बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं NadiaSiddique. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहां भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही मज़ेदार custard फ्रूट recipe. तो इसके बनाने के लिए हमें चाहिए एक पैन। हमने एक लीटर दूध लेना है और इसी एक लीटर दूध में से एक बाउल हमने अलग से निकाल लेना है और बाकी जो दूध है उसको हमने पैन में डाल देना है और हाई फ्लेम पे हमने दूध को बॉयल कर लेना है। और याद रहे कि custard बनाने के लिए हमने ताज़ा दूध लेना है, फ्रीज़र वाला दूध यूज़ नहीं करना। और ये देखें हमारा दूध बॉयल हो रहा है। अब हम इसमें एक कप चीनी शामिल करेंगे। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो अपने हिसाब से आप शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ एक कप चीनी ली है। चीनी डालने के बाद हमने चम्मच की मदद से अच्छी तरह से दूध को हिलाना है ताकि हमारी चीनी है वो अच्छी तरह से दूध में मिक्स हो जाए। चम्मच को मुसलसल हमने हिलाते रहना है और हमने जो दूध निकाला था उसमें तीन चम्मच custard पाउडर डालना है। आपको जो फ्लेवर पसंद है आप ले सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि इसके अंदर जो है वो गिल्टियाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाएं। और इस पेस्ट को हमने दूध में डाल के मुसलसल चम्मच की मदद से हिलाते रहना है और चम्मच को मुसलसल हिलाना है, हमने छोड़ना नहीं है, क्योंकि अगर हम चम्मच को छोड़ देंगे तो हमारा custard जो है वो उनमें गिल्टियाँ बन जाएंगी। तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे तो हमारा custard गाढ़ा हो जाएगा। लगातार हमने चम्मच को हिलाना है और देखें हमारा custard जो है वो गाढ़ा हो चुका है। अब हमने फ्लेम को बंद कर देना है। अगर आपने ज़्यादा थिक करना है तो एक से दो मिनट तक आप और पका सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा ही चाहिए। और ये देखें अब हमने दो से ढाई घंटे इसको रूम टेम्परेचर पर रख देना है एक बाउल में डालकर। यहाँ मैंने बाउल में custard निकाल लिया है और दो से ढाई घंटे तक हमने रूम टेम्परेचर पर रखना है। और ये देखें ढाई घंटे मेरे गुजर चुके हैं। अब हम इसमें शामिल कर रहे हैं केरी, क्रीम, बिस्किट, केक और स्ट्रॉबेरी। हमने एक बाउल ले लेना है और बाउल के ऊपर हमने कैरी लेयर की सूरत में लगा देनी है ऐसे।
बाउल के बिल्कुल साथ करके हमने ये कैरी लगा देनी है। आपको जो भी फ्रूट पसंद है आप इसमें शामिल कर सकते हैं। मैंने यहाँ कैरी और स्ट्रॉबेरी शामिल की है। और अब हम इसमें इसमें डाल रहे हैं custard. ये देखें, ऐसे हमने इसको सजा लेना है। और अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ स्ट्रॉबेरी स्लाइसेस में काट लेनी है और ऐसे करके हमने इसका डिज़ाइन बना लेना है। और यहाँ मैं तीन वेफ़र बिस्किट लगा रही हूँ और यहाँ भी मैंने वेफ़र बिस्किट लगाए हैं। केक ले लिया था मैंने और उसके पीसेस कर लिए थे और यहाँ हमने डाल दिया है केक और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब यहाँ मैं शामिल करूँगी तीन से चार ड्रॉप क्रीम के। अगर आपके पास अवेलेबल है तो डाल सकते हैं। ये हमारी प्यारी सी रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।